स्टूडेंट्स ये क्वेश्चन है कि the sum of the digits of a two digit number is 11 the number obtained by interchanging the digit exceed the original number by 27 find the numbers. तो मैं टू डिजिट नंबर है तो टू डिजिट नंबर जस्ट सपोज करो मेरे पास कोई भी नंबर हम ले सकते हैं 25 तो 25 को हम लिखते हैं, इसमें जो टू है वो टेंस प्लेस पे है और फाइव जो वंस प्लेस पे है। तो उसको लिखते हैं 20 प्लस फाइव की फॉर्म में लिखा जा सकता है। यहाँ से हमारे पास एक फॉर्मूला बनता है कि टू डिजिट नंबर होता है टेन इंटू, जैसे उसको लिखेंगे two into ten plus five, तो two into ten plus five को हम लिखेंगे ten into digit at tens place plus digit at ones place. तो ये नंबर हमारे पास बनता है। तो हम ये फॉर्मूला यूज करेंगे आगे नंबर लिखने के लिए। तो हमारे पास है कि नंबर जो है टू डिजिट नंबर उनका सम है इलेवन। अगर हम यहाँ पे जो वंस प्लेस है, डिजिट एट वंस प्लेस जो है उसको हम एक्स सपोज कर लेते हैं, तो डिजिट एट टेंस प्लेस जो हमारे पास होगा, क्योंकि सम हमारे पास इलेवन है तो हो जाएगा इलेवन माइनस एक्स। अब इस फॉर्मूले से जो नंबर आया हमारे पास, नंबर है ten into digit at tens place plus digit at ones place. तो टेन इंटू टेंस प्लेस पे जो डिजिट है वो है इलेवन माइनस एक्स और ब्रैकेट में रखेंगे प्लस एक्स हो गया। तो मल्टीप्लाई करेंगे हो गया one hundred ten minus ten x plus x, तो ये बन गया one hundred ten minus nine x. ये हमारे पास नंबर आया, ये है जो हमारे पास ओरिजिनल नंबर है। अब उसने एक और कंडीशन दी है कि अगर हम डिजिट को रिवर्स कर देते, इंटरचेंज कर देते, यहाँ पे लिखा हुआ है number obtained by interchanging the digits. Digit का मतलब क्या है कि जो वंस प्लेस है, जो वंस प्लेस आया उसको हम लिखते हैं इलेवन माइनस एक्स और जो टेंस प्लेस है वो हमारे पास हो जाएगा एक्स। हमने डिजिट को रिवर्स कर दिया, टेंस प्लेस वंस पे चला गया और वंस प्लेस टेंस पे चला गया। तो नंबर क्या बना, जो न्यू नंबर है इसको हम लिखेंगे न्यू नंबर। फॉर्मूला सेम रहेगा, ten into tens place plus ones place, ten into x plus eleven minus x, तो हो जाएगा ten x plus eleven minus x और आएगा नाइन एक्स प्लस इलेवन। अब ये नंबर है, ये नंबर ओरिजिनल नंबर है और ये जो है वो नया नंबर आया। तो आगे इसने कंडीशन दी है कि अगर हम ऐसा करते हैं, हम इंटरचेंज करते हैं, तो जो नंबर ऑब्टेन्ड होगा वो ओरिजिनल नंबर से एक्सीड कर जाएगा 27। मीन्स कंडीशन आएगी कि न्यू नंबर जो हमारे पास आया वो ओल्ड नंबर से 27 ज़्यादा होगा। तो new number minus old number equals to 27, ये कंडीशन बनेगी। अब न्यू नंबर है नाइन एक्स प्लस इलेवन और ओल्ड नंबर है one hundred ten minus nine x, हो गया 27। सॉल्व करेंगे इसको, nine x plus eleven minus one hundred ten plus nine x equals to twenty seven.
तो ये हमारे पास आया नाइन एक्स और नाइन एक्स हो जाएगा एटीन एक्स और इलेवन को हम वन हंड्रेड टेन से सब्ट्रैक्ट करते हैं तो हमारे पास आएगा ये ninety nine equals to twenty seven ninety nine दूसरी तरफ़ चला जाएगा eighteen x equals to twenty seven plus ninety nine और हो जाएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स। तो x हमारे पास आएगा one hundred twenty six by eighteen जो बनेगा सेवन, तो x seven आ गया। तो सेवन का मतलब क्या है कि अगर हम यहाँ पे x seven पुट करें या हम यहाँ पे भी इसकी वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं कि जो वंस प्लेस है, वंस प्लेस हमारे पास आ गया सेवन और टेंस प्लेस हो जाएगा इलेवन माइनस एक्स, जो इलेवन माइनस सेवन फोर आ जाएगा। तो यहाँ से हमारे पास आता है कि जो वंस प्लेस है, वंस प्लेस हो गया एक्स और जो टेंस प्लेस है, टेंस प्लेस हो गया इलेवन, ये हो गया सेवन और इलेवन माइनस सेवन हो गया फोर। तो नंबर हमारे पास बना tens place and ones place, तो जाएगा फोर्टी सेवन, क्योंकि फोर जो टेंस प्लेस पे और सेवन जो है वो वंस प्लेस पे है। तो ये इसका आंसर है। Thank you.